फिजिकल में जितने लोग उपस्तित हो रहे हैं वो जितने बुलाया जारे उसके आधे हैं और जितने फाइनल जो मैडिकल पास हो रहे हैं वो लगबग एक चोथाई से भी कम हैं तो इसका कई न कई बहुत जादा फर्क पड़ेगा और रिमेडिकल क्यों मिल रहा है किसको न जोड़े रहे हैं कि चनल को सब्सक्राइब करिएगा लाइक करिएगा और कमेंट के मादिम से कुछ पूर सकते हों दोस्तों जैहिंद आज हम बात करने वाले हैं फिजिकल से रिलेटेड की किसी का समय जादा आ रहा है ठीक है या फिर अगर मैरिट की चिंता कर रहे हो तो म चीज पता चला है जहां पर ठीक है एक तो ऐसे तो तीन है तो दो है जहां पर सो में से 24 लड़के फाइनल मैडिकल के लिए फिट हुए है ठीक है और एक जगा है जहां पर 22 लड़के फिट हुए है सो में से ठीक है उसमें कितने आए कितने गए फिजिकल में कितने प्रेज तो कहीं न कहीं आपको यह benefit पहुचाएगा ठीक है अभी सीधा बात करेंगे merit के लिए और physical में किसी का समय जादा कम लग रहा है तो दो चीज़ है अगर आपको चाहिए तो आपको भागना पड़ेगा दूसरा कोई option नहीं अभी भी कई कमेंट आ रहे हैं एक भाई साब है उनका कहीं पड़ा था बोल रहा है मसे भीया मेरा इतना timing लग रहा है कुछ help कर दो तो यार देखो वो पता नहीं क्या सोच रहे है ठीक है पर मैं इतना बता देता हूँ पचीस मिनट कुछ लग रहा है तो कई बार ऐसे होते हैं जो सिर्फ पहली बार दोड़ते हैं वो भी हो जाते हैं देखो अगर आपको motivation चाहिए या physical से related तो दो तिन चीज का ध्यान रखना ठीक है भर पेट इतना दबा के खाना नहीं है जिस दिन physical रहना है उसके पहले दि है ठीक है मैं उनकी बात कर रहा हूं जो हमारे जैसे है थोड़ा सा ठीक है तो इन चीजों का थोड़ा ध्यान रखना ठीक है और एकदम prepare रहना ठीक है कि हमको दोड़ना ही है किसी भी तरीके से fit होना ही है जूते का लेस एकदम tight बानना चाहे कुछ हो जाए रुकना नहीं देखो कई बार होता है आप देखे होगे इतना दिन तो आप दोड़े होगे कि दोड़ने के बाद अगर थोड़ी तर रुक जाओ तो फैर फिर जो है वो चलते नहीं है न वो चल भी नहीं सकता यसा हो जाता है थोड़ी देर में तो इन चीजों का वहाँ पर ध्यान रखन और रुकने के बाद फिर देखल चलने लागे नहीं थोड़ा थोड़ा उचल उचलके चलना जैसे चलते हैं दोड़ ऋड़के मतलब इसे दोड़ते रहना रुकना नहीं ठीक है तो हो जाएगा ऐसा कोई दिक्कट नहीं है और दूसरी बात मोंटिवेशन अगर आपको चा इसा आएगा है ना यूनिफोर्म आ जाएगा तो घरवालों के लिए समाज के लिए या क्या क्या हो जाएगा इसके बारे में थोड़ा से सोचोगे तो यह सबसे ज़्यादर मॉटिवेशन देगा और यह लाइफ लोंग रहेगा है यह समय के साथ खतम नहीं होगा ऐसा नहीं थीक है? तो दोड़ना आपको ही है वहाँ पे दूसरा कोई option नहीं है ठीक है? और अपने दम पे एक दम से लगे रहना रुकना नहीं है अगर रुकोगे तो रह जाओगे नहीं रुकोगे तो दोड़ते रहोगे दोडते रहोगे तो होई जाएगा धीक है? इसमें कहीं दोस्तों से बात करना कई ऐसे होंगे जो पहली बार भी फिजिकल में दोड़ जाएंगे और कई ऐसे होंगे जो बहुत जादा प्रैक्टिस भी किये फिर भी रह जाएंगे तो वो क्या होता है वो होता है मन की सक्ति ठीक है तो मन की सक्ति से लगे रहे ना अभी हम थोड़ा स आपके लिए अच्छा है कि देखो एक जबना तो ऐसा नहीं होता है कि सारे नीचे नमरवाले ज़ितर फेल होते हैं, अप ये मानसकते हो कि 70-30 या 60-40 अप मानसकते हो कि अधिक नमरवाले ज़्यदा तर जो फिजिकल हैं उसमें फेल होते हैं ठीक है तो यह आपके लिए थोड़ा से benefit रहेगा ठीक है आप अगर अभी भी थोड़ा सा मन बना लो तो वो बिल्कुल भी दूर नहीं है ठीक है कर लोगे बड़ी आराम से ठीक है और इसका बहुत जादा फर्क पड़ेगा final merit पर आप देखना ठीक है तो merit बन सकता है ये तो कोई नहीं बता सकता कि physical के बाद final merit कितना जाएगा लेकिन ये जरूर है कि एगर 100 में से 24 लड़के अगर final हो रहे हैं और physical, medical के साथ साथ, document verification के साथ साथ, तो कहीं न कहीं ये आपके लिए बहुत जादा benefit होगा